पूर्ण रूप से जो सरकार है बीजेपी की है तो इसके बारे में क्या बताएंगे अब मुस्लमान मंदिर की तामीर में मंदिर बनने में कोई रिकावट नहीं है बलके ये बीजेपी और आरेसस का मिला जुला खेला है बीजेपी सिर्फ ओट की सियासत कर रही है और राम मंदिर के बावरी मस्निका केश सिप्रीम कोट में जो है बावरी मस्जद का केस सिप्रीम कोट में है सिप्रीम कोट से जो भी फैसला आएगा पूरे मुल्क के मुसल्मान उसको मानने के लिए बिल्कुल तैयार है और मंदिर के हक में अगर फैसला आता है तो मंदिर बनाएं और मस्जद के हाख में फैसला आता है तो मस्जद बनेगी और उनको चाहिए किसी तरीके से रुकावट ना डाले हम बर्मला इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि सिप्रीम कोट का हर फैसला हमें मनजूर है अब ये पूरे मुलक के माहौल को और हालात को खराब करने के ल होना चाहिए कि दालों देवन्ध वह घार है जिस्ट मुलुकी आजादी के सबसे पहली आवाद उटाई थी दालों मुल्कों आजाथ कराया अगर दालों डेवन्ध मूद नहीं होता तो यह इनको जो है मोधी जीको या यूगी जीको यूपी में ओ दिल्लिय में हकुमत कर नहीं होता इस मुल्क को जिस अदारे ने और जिस दालूम ने आजाद कराया है उसी दालूम के बारे में या इसी उल्टी सीडी बक्वास करकर के मुल्क के हालात को खराब कर रहे हैं अब मुल्क की फिजा को बिगाड़ना इनका सिर्फ मॉला आप मौलाना हैं आप एक बात पहले हिंदू लोग ईद को भी बहुत च्छे से बनाते थे और मुस्लिम लोग दिवाली को भी बहुत च्छे से बनाते थे अब क्या फरक आगया है वो उसके बारे बता है अज देखिए इस मुल्क में असल है गंगा जमनी तहजीब के इस मुल्क में सरीयों से हिंदू मु मुसल्मानों ने दिया है और आजादी की लड़ाई में गानी जी को मुसल्मानों ने आगे बढ़ाया है मुसल्मान हिंदू के तेवारों में आज भी जाते हैं कल भी जाते रहे हैं और हमारा मकसद भी यह है कि इस मुलक में सदियों से जिस तरीके से हम रहते हुए आएं उसी तरीके से रहें बीजेपी और आरेसेस वाले अपनी आदतों से अपनी फित्रत से बाज आ जाएं और दो कोमों में नफरत की बीज बोना बन करें तो ये मुलक जन्नत निशाब बन जाएगा वरना ये आरेसेस वबीजेपी इस मुलक को जहन्नम बनाना चाहती है ये दोनों पार्टियां बनाना चाहती है कम असकम इससे गुरेज करें आप खुद सोचिए कि बाबरी की तsen नहीं इंख़ी है मुलकी तोहीं है मुलकी आईन की जो द्धजिया उड़ा जहे हैं ये मुलकी आईन की सिप्रेम कोट की तोहीन है कम मुलकी सालिमियतہ मुलका वाकार जए मजरू हो रहा है पूरे दुनिया के निगाओं में इस मलक का सर्ज शर्म से जुग गया है हमें चाहिए क्या हम इस मलक की सालिमियत को इस मलक की जमोरियत को और यहां क्या आईन व कानून का अहत्राम करें और एक अच्छे शहरी के तरह भाई-भाई के तरह जैसे पहले रहते हुए आएं उसी तरीके से आज रहें तो किसी तरह का कोई मसला नहीं होगा मुल्क तरकी करेगा सिद्धिक साब एक बात बताएं कि अभी 2019 के एलेक्शन में नजदेग है और बाबरी मस्जिद पर आप लोग यहाँ पर खड़े हुएं तो क्या वाकर महाँ पर मस्जिद होने चाहिए या मंदिर होना चाहिए यह बताएं मैं मेरा मानना यह है कि जो भी हो वो शांती सो पीस्फिलो और लडाई जगडा नहों टेरोराइज नहों मुसल्मानों को दम की ना दी जाए कि आप अगर मंदिर नहीं मनाओगे तो आपको खम्याजाब करना पड़ेगा और आपकी और मज़ीतों को भी हम चाहिए तोड़ेंगे अगर आपको कोई काम करना है तो बैठ कर बात करें सुर्प्रिम कोट के बात करें मैंने एक नई चीज़ होता ही है अगर बी जेपी आ राश्पती किसी केस को जल्दी सौल करना चाहे तो एक आर्टिकल है 138B जो हमारे समीदान की धारा 138B है उसके तहर राश्पती को पावर है कि वो किसी भी केस को सुर्प्रिम कोट को रिफर कर सकता है और वो टाइम बांड फैसला के लिए टाइम बांड का पतला में राश एक महीने में तो यह जो शोर शरावा कर रहा है चिला रहा है पूरे इंदोस्तान में इन्होंने आफल मचा रहा है रेला मचा रहा है मार पीट कर रहा है बंबे से दिली दिली से कलकता कलकता से हैज़ाबाद हैज़ाबाद से कन्या कवारी और फिर अधिया और अधिया और सब्सक्राइब कर रहे हैं विजंढ की सरकार दिली में भी मीजें की सरकार योपी में फिर वी आप मंजिर मनाएगे मंजिर नहीं भ। को रोकना है बंजीर बनाने से आप हिंदोस्तान के एक से परचीस करोड़ लोगों को बेकूब बनाना बन करो वन नहीं तो यही जनता एक सो परचीस करोड़ लोग चाय वाले मोदी को सही में चाय की दुकान लगवा देगे कुछ रात के अंदर और यह आल होगा कि इनकी दो से जो 273 सीट पहुची है यह फिर दो पर ना आ जाए हालात बहुत खराब है मुसलमान नहीं अराएगा यह लोग हिंदू दली किरिचन यही लोग इनको अराएगा सिद्धिक साब एक बात बताएं 2019 के एलक्षन बहुत नज़िक है तो क्या लगता है आपको कि 2019 में मुसलिम वोट कितना बीजेपी को पढ़ेगा बीजेपी को जो 10% वोट पढ़ाता पहले वो भी वापिस आ जाएगा कॉंग्रेस को पॉलराइजेशन हो रहा है कॉंग्रेस को वोट राजिसान मद्यपरदेश करनाटक में गुजणात में अलेड़ी पढ़ गया है पिछले पंजाब का अलेचन आप देख लो करनाटक का तीन अलेक्षन में बीजेपी को जीता बहुत भारी पढ़ा है और करनाटक गा इनको वोट छेर आप देखिए करनाटा का में 36% बी जेवि को मिला अरतिस पर संड कॉंग्रेस को लेकिन उंकि सीटे कम है वी जेविजेबी की सीटे जाधा हूए कि वो ये सब बाद सब का समधान पीस्फुल तरीके से समीरान से बाद चीज़ से हल करें वन्हा बीजेबी का पत्ता साफ हो जाएगा सिद्की साब एक बात बता है कि EVM का रॉल बहुत बड़ा रहता है इसके अंदर तो आपको क्या लगता है EVM से होना चाहिए बैलेट पेपर से होना चाहिए क्या बोलेंगे जब जब आन्जी चलती है ना किसी सरकार के खिलाव आपने 77 में देखा होगा तो कोई EVM कोई वीम जो हिराफी करने वाले वो लोग है वो भी एरा फूरी नहीं करते शाओ फिरान के खिलाफ रवोलुचन होता तो टैंकों को लोगों ने अपनी छातियों से पर चलवा लिया था तो जब हवा बनेगी भाजपा के खिलाफ तो यह में जो हिरा फेरी करते हैं वह लोग जो है 2019 के जुनाव को कहा देखते हैं आप बिल्कुल पोजिटिव एंटी वीजेबी मैं यहीं कहूँ एंटी वीजेबी एंटी एंटी आरेसेस वीएटपी और बजरंग दल दूसरी बात यह है कि 2019 में जो है बीजेबी को एदम शिकस्ते फार्श होगी बीजेबी एक दम बिल्कुल जो है खत्म हो जाएगी उसकी वज़ा मुस्लमान नहीं है मुस्लमान से ज़्यादा इस मुलक का हिंदू जो है मोधी हकूमत से परिशान है ह्या परिशानी ज़गे अपको जो होना चाएगे इस मुलक का जो हाल है आप जो देख रहे हर रोजबार करने हर तरह से यहां लोग परिशान है यह सेकुलरिजम इस मुलक के लिए की आबरू है जब यहां के सारे मुसल्मान सारे हिंदू बलके मुसल्मान कितनी तादाद में है उससे जादा तो हिंदू है हिंदू परिशान है उनका कारोबार्ट पैसा नहीं है बिजनिस खतम है और हर चीज खतम है तो इस मुलक पर मौधी एक लानत बनकर के मुसल्दत हो चुका है तो मौधी को हटाने के लिए मुसल्मानों से ज़्यादा इस मुलक के सेकुलर आवाम बिल्कुल 2019 में मौधी को गुजराथ वापस भेजने के लिए पहले तो चाइब बिल्कुल तयार है आप थे हमारे साथ मुहम्मद सिद्धकी साहब और मौलाना साहब जिन्होंने कहा कि मंदिर बने चाहे मस्जिद कुछ भी बनने दीजिए सुप्रीम कोर्ट का इंज़ार केजिए कैमरामेन प्रिदीप के साथ सुरेंदर सिंग गौता